नॉर्मली जो नॉर्मल लोग होते हैं, वो मार्केट को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते या मार्केट के अलावा इकोनॉमी की हैपनिंग्स को भी समझ नहीं पाते। एंड सिंस Markets का मतलब सिर्फ़ शेयर मार्केट नहीं है, बॉन्ड मार्केट भी है, म्यूचुअल फंड मार्केट भी है, रियल एस्टेट मार्केट भी है, यानी कि हर तरह की मार्केट और हर तरह की Economic happenings को नॉर्मली नॉर्मली लोग ज़्यादा डेप्थ में नहीं समझ पाते। एंड वो सारे के सारे पोस्टमार्टम एनालिसिस करते हैं, यानी कि मार्केट में कुछ इवेंट हो जाने के बाद, मार्केट में गिरावट हो जाने के बाद, मार्केट में एक तरह से रैली हो जाने के बाद या कुछ Economic डाटा आ जाने के बाद, ये सारे लोग एक तरह से पोस्टमार्टम एनालिसिस करते हैं। वो पोस्टमार्टम एनालिसिस या तो कोई रिसर्च रिपोर्ट को देख के कर रहे होंगे, या किसी मीडिया चैनल के ऊपर पोस्टमार्टम एनालिसिस आ रहा होगा उसको देख रहे होंगे, या सोशल मीडिया चैनल जिसको हम फॉलो कर रहे होंगे वहाँ पे पोस्टमार्टम एनालिसिस आ रहा होगा हम उसको देख रहे होंगे, या कोई हम व्हाट्सएप या टेलीग्राम चैनल में जुड़े होंगे तो पोस्टमार्टम एनालिसिस कर रहे होंगे, या हमारे financial advisors, agents, brokers, bankers या हमारे सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स, हमारे फ्रेंड्स जिनसे हम एडवाइस ले रहे थे, हम उनसे भी पोस्टमार्टम एनालिसिस ले रहे होंगे कि मार्केट आज क्यों गिरी, मार्केट आज क्यों उठी, रिलायंस आज 2500 क्यों पहुँच गया, रिलायंस आज 2000 क्यों पहुँच गया, आज आईटी सेक्टर क्यों बढ़ रहा था, वगैरह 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 वगैरह। मार्केट में होने से पहले या Economic happening होने से पहले, यानी कि जीडीपी का डाटा रिलीज कैसा होगा और उसके कारण मार्केट में क्या बिहेवियर होगा, या लेट से किसी बैंक के या किसी कंपनी के रिजल्ट्स क्या होंगे, उससे पहले ही हमें समझो कि उसका शेयर कहाँ मूव करेगा। यानी कि Economic happening होने से पहले या मार्केट की हैपनिंग होने से पहले समझ अगर ना आए तो फिर ये सारे पोस्टमार्टम एनालिसिस का कोई फ़ायदा नहीं। क्योंकि पोस्टमार्टम एनालिसिस तो एक्चुअली में हम किसी ना किसी चैनल को देखेंगे तो हमें पता लगेगा कि कई यूट्यूब चैनल्स ऐसे हैं जो हमारे सामने लाइव इन्वेस्टिंग दिखा रहे होते हैं कि मेरे पास आज 50 लाख रुपए में लाइव इन्वेस्टिंग करूँगा और अगले तीन दिन में वो कह रहे होंगे बहुत बड़ा क्रैश आ रहा है। फिर पाँच छह दिन क्या कह रहे होंगे मैं एवरेज करने लगा हूँ। फिर अगले सात आठ दिन में कहेंगे बहुत बड़ा क्रैश आ रहा है। फिर जब थोड़ी सी मार्केट उठ जाएगी वो कहेगी बस मार्केट तो बढ़ने लग गई है और ये बढ़ती चली जाएगी। यानी कि उनके स्टेटमेंट्स चेंज होते हैं, आप अगर उनको आराम से फॉलो करेंगे। और ये सिर्फ़ सोशल मीडिया चैनल नहीं, यूट्यूब चैनल नहीं, व्हाट्सएप, टेलीग्राम या इवन जो फ्रंट लाइन मीडिया है वहाँ पे भी यही सारी चीजें चैलेंजिंग सिचुएशन क्रिएट करती है। मोस्ट हम्बली, यानी कि बहुत हम्बल वर्ड से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पहले मैं भी यही करता था। बिफोर मैं एक लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक के ट्रेजरी डेरिवेटिव्स डिपार्टमेंट में जब तक मैं नहीं आया था।
यानी कि उससे पहले मेरा भी करियर पाथ वाव था गॉड्स ग्रेस और यानी कि वो सारा कुछ बहुत बढ़िया देखा, मगर मार्केट और Economic happenings नहीं समझ आती थी पहले से। हो जाने के बाद ही समझने की कोशिश करते थे। मगर जब ट्रेजरी डिपार्टमेंट में आए with one of the largest private sector bank तो समझ आया मार्केट और इकोनॉमी किसी और रियलिटी से चलती। और वो रियलिटी जब तक हमें नहीं समझ आएगी, हम गोल गोल घूमते रहेंगे कि मार्केट पता नहीं क्या कर रही है। और हम हमेशा यही कहते हैं, मार्केट का कोई पता ही नहीं लगता, इकोनॉमी में पता नहीं क्या ही हो जाता है। और हम कई तरह की research report, macro analysis, micro analysis पता नहीं क्या क्या करते हैं, उसके कारण बावजूद, उसके बावजूद भी हमें कुछ क्लैरिटी थॉट प्रोसेस में नहीं आती।